नमस्कार, आप देख रहे हैं जनता दरबार न्यूज और मैं आपके साथ ज्योति राघव। राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष sukhdev singh gogamedi की राजधानी जयपुर में 5 दिसंबर को दो हमलावरों ने हत्या कर दी थी, जिसके परिणाम स्वरूप पूरा गोगामेड़ी को न्याय दिलाने के लिए पूरा राजस्थान एक दिन के लिए बंद करवाया गया था। हालांकि पुलिस ने दो बदमाशों को अब गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के पास 72 घंटे का अल्टीमेटम टाइम था। आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच और राजस्थान पुलिस ने शूटर्स रोहित राठौड़ और नितिन फौजी को शनिवार देर रात चंडीगढ़ से गिरफ्तार किया। पुलिस दोनों शूटर्स को चंडीगढ़ से गिरफ्तार कर जयपुर ले आई है। इसके साथ ही बताया जा रहा है कि गोगामेड़ी की हत्या के 5 दिन बाद एक महिला जयपुर में मीडिया के सामने आई। महिला ने बताया कि वह गोगामेड़ी की दूसरे नंबर की पत्नी सपना सोनी है। महिला का कहना है कि sukhdev singh gogamedi की हत्या के आरोपियों को सजा मिलेगी तभी न्याय मिलेगा। आपको बता दें कि सपना सोनी ने एक मीडिया को दिए इंटरव्यू में बताया कि sukhdev singh gogamedi की एक नहीं 3 पत्नियां हैं। सपना सोनी ने बताया कि गोगामेड़ी की पहली पत्नी शकुंतला चौधरी है, वही गोगामेड़ी की दूसरी पत्नी है, जबकि तीसरी पत्नी शीला कंवर है। सपना सोनी का कहना है कि sukhdev singh gogamedi के शीला कंवर से 2 बेटियां ही नहीं बल्कि उनसे एक बेटा भी है। sukhdev singh gogamedi ने 3 महिलाओं से समाज परिवार के सामने फेरे लेकर शादी नहीं की थी। तीनों ने अपनी मर्जी से गोगामेड़ी के साथ रहना स्वीकार किया है। तीनों ने आपस में नहीं बनने के कारण अलग अलग रहती थी। इसी के साथ ही सपना सोनी का कहना है कि गोगामेड़ी के 200 करोड़ रुपए की संपत्ति है, लेकिन उन्हें रुपए नहीं न्याय चाहिए। गोगामेड़ी के हत्यारों को फांसी दी जानी चाहिए। सोनी का कहना है कि शीला कंवर राजपूत समाज से होने के कारण उसको सपोर्ट किया जा रहा है। वे भी आंदोलन के समय बाहर आ सकती थी। गोगामेड़ी की हत्या किस कारण से की गई, आरोपियों को सजा मिलेगी तभी न्याय मिलेगा। फिलहाल पुलिस अब आरोपियों को कोर्ट में पेश कर रिमांड पर लेगी। ऐसे में यह तो साफ है कि पूछताछ में ये राज खुल जाएगा कि आखिर शूटर्स ने गोगामेड़ी की हत्या क्यों की थी। बता दें कि पुलिस आज दोपहर 2 बजे तक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस पूरे मामले का खुलासा करेगी। जनता दरबार में फिलहाल के लिए इतना ही। जल्द मिलते हैं और खबरों के साथ। अब तक के लिए देखते रहिए जनता दरबार।